हाय दोस्तों, welcome to magic cooking channel. मैं आपकी दोस्त हूँ मीनाक्षी और मैं आपको इस वीडियो में बनाकर दिखाऊंगी pressure cooker में chicken biryani, जो जल्दी से बन जाती है और खाने में भी बहुत testy लगती है। यहाँ पे मैंने आधा किलो चिकन को धो लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच biryani मसाला, एक चम्मच नींबू का रस, स्वाद अनुसार नमक और डेढ़ चम्मच दही। दही हमें ज़्यादा खट्टा नहीं इस्तेमाल करना है। इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। दोस्तों, मेरे इंस्टाग्राम पेज भी वहाँ जाके भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है मैजिक मीनाक्षी। तो इस चिकन को हमें आधे घंटे तक मैरिनेट होने देना है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक सौ बीस रुपये के जी वाले बासमती चावल का इस्तेमाल किया है। एक कटोरी मैंने बासमती चावल लिए, तो हमें तीन कटोरी पानी लगेगा। तो इसे साइड में रख दीजिए। यहाँ पे मैंने लिया है दालचीनी, एक हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक चक्रफूल, चार लौंग, छः सात काली मिर्च, दो तेज़पत्ता। तो इन मसालों को साइड में रख दीजिए, हम बाद में इसे इस्तेमाल करेंगे। तो कुकर में डाल दीजिए आधा कप तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें जो मैंने मसाले दिखाए थे वो डाल दीजिए, तेज़पत्ता और एक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें गोल्डन कलर आने तक पकने देना है। तो प्याज पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। तो अदरक लहसुन की पेस्ट अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। फिर से इसे मिला लीजिए। हमें गैस की मीडियम हीट रखना है और इसे दो से तीन मिनट तक मिलाना है। दो कटी हुई हरी मिर्च। तो चिकन को मैंने अच्छी तरह से मिला लिया है। इसे हमें ढक्कन रखकर दस मिनट तक पकाना है। इसमें डाल दीजिए एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, वन थर्ड चम्मच हल्दी पाउडर। इसे मिला लें। अब हम इसमें डाल देंगे एक टमाटर की प्यूरी। फिर से इसे एक बार मिला लें। अब हमें ढक्कन रखकर टमाटर की प्यूरी को पाँच से छः मिनट तक पकने देना है। तो टमाटर की प्यूरी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे चावल। मैंने चावल को धो लिया है और तीन कटोरी पानी।
स्वाद अनुसार नमक, इसे मिला लें। आपको ध्यान रखना है कि एक कटोरी चावल के लिए तीन कटोरी पानी का इस्तेमाल करना है। तो अब हमें इसे तीन सीटी आने तक पकने देना है। आपको मेजरमेंट बिल्कुल एक्यूरेट इस्तेमाल करना है। मेजरमेंट अगर गलत हो गया तो फिर वो जो चावल है वो खिले खिले नहीं बनेंगे। तो आप देख सकते हो biryani कितनी खिली खिली बनी है और हमें इसे ज़्यादा नहीं मिलाना है, नहीं तो चावल के टुकड़े हो जाएंगे। तो मैंने इसे हल्के हाथों से मिला लिया है। हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे और चिकन भी बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। दोस्तों, आशा है आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।